दोस्तो आपने वीडियो का टाइडल और थमनिल बिलकुत सही पड़ा है और सही सही देखा भी है वो इसलिए क्योंकि अब IPL 2019 के ऑक्सन में जो बड़े दिगज अंसोल्ड गए है चाहे हम बात करने ब्रेंडन मैक कुलम की क्रिस वोक्स की डेले स्टेन की एलेकस हैल्स की हास अमला की ये सभी दिगज अब IPL 2019 में बापसी कर सकते हैं दोस्तो पूरी ख़बर में बताओं इससे पहले दोस्तो अगर आप एक क्रिकेट फैन है तो क्रिकेट न्यू सबसे पहले पाने के लिए आप RS इंटेटेन्मेंट को तो सब्सक्राइब करिए गा ही साथी साथ अप अठे लाग और रुपए कमाने के लिए आप अभी नौश्टर प्रो अप को डाउनलोड करें और अगर आप इस एप को अभी डिस्क्रिप्शन में दी हुई लिंक से डाउनलोड करते हैं तो आपको अभी आपके वालेट में 100 रुपए औरेडी मिल जाएंगे ये ख़बर सबसे पहले आपको RS Entertainment के ओर से मिल रही है तो आप अभी फटा फट वीडियो को जरूर से लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें तो दोस्तों अब अगर हम बात करते कि ये ख़बर क्या है पूरा माजरा क्या है क्यों इन सभी दिग्गर की टीम जो पूरी बन चुकी थी यानि पूरे 25 स्पॉर्टस इनके भर चुके थे इससे ज़ादा प्लेरस ये नहीं ले सकते थे और इन्हें और भी प्लेरस लेना था लेकिन इन्हें अपने स्पॉर्ट बचाने के चक्कर में इन्हें ट्रेड करना पड़ा मुंबई तो होगा ही साथ ही साथ जो बड़े दिगज टीम में भी सामिल नहीं किये गए हैं अंसोल्ड हुए हैं इन सभी को ये सभी गैप्स भरने के लिए फिर से टीम अपनी जगह बचा रही हैं और इन्हें टीम में सामिल करना जरूर से चाहेंगी यानि ओक्षन तो खतम हो गया है IPL 2019 का लेकिन इसके बाद भी ये बड़े दिगज IPL 2019 में बापसी करने वाले हैं लेकिन दोस्तों अब आपकी बारी आपकी क्या पीनिन है आपको क्या लगता है इनमें से कौन से दिगज की बापसी होना बिलकुल तय है और कौन सा प्लेयर सबसे पहले IPL 2019 को जोईन करने व IPL से रिलेटेट सभी लेटेस्ट वीडियो और साथ साथ लेटेस्ट न्यूज सबसे पहले आपको RS Entertainment के उसे मिल रही है तो आप अभी चैनल को सबस्क्राइब कर ले और बैल के नोटिफिकेशन को जो उसे आन करें के रख ले धन्यवाद